आज के वीडियो में आप धनियांत या फोवाइट के बारे में जान सकेंगे और साथ मुझति फुजिमारियों के लिए गिरेलू टोटकों के बारे में जान सकेंगे फ्रेंट से सबसे पहले में रिक्वेस्ट करना तो आँगी कि फ्रीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के निचे दिएगे राइड़ के बटन पर क्लिक किजिए और साथ बेल आइकन पर भी क्लिक किजिए इस पर क्लिक करने स आपको हमारी हर ने आनिवाली वीडियो की अपडेट मिल सकेगी। और आप रोजाना हमारी वीडियो सबसे पहले दिख सकेगी। फ्रेंट्स यह आप इन फ्रेंट्स का शुक्रिया दाकर ना तुरांगी जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया। का बहुत शुक्रिया तो फ्रेंट टोपिक के तरफ आते हैं धनिया एक मुशूर जुमाना बुटी है जिसका शमार जाया सब्जी नहीं होता है यह अलग सब्जी के तोर पर नहीं पकाई जाते हैं यह आप डेली बेसिस पर अपनी हर सब्जी में डाल जाते हैं लेकिन इसको अलग सब्जी की तोर नहीं बनाए जानते हैं हल्बता सालन में शामिल दूर के जाती है इसे कमो बेश रोज खाया जाता है पाक्स्तान में इसकी काष्टाम है इसका मजज जो है वासवर्द खुशक है सालन या सब्जी में इसके पत्टे जाएं खुश्पूर के लिए समा करने दस्तों को बन करने अगर पैचिस वगरा हो तो उनको बन करने में मफीड है दन्य का शुकूर जा है पानी के साथ आप पिलाने से खून ही दास्ते हैं, यह अगर पेचस वगारा में खून है तो भी बंद हो जाएगा, मुझ की गर्मी और गड़े के दर्ड के लिए दनिया का पानी भी उबाल का नीम गर्म पानी से आप गरारे करने से भी आपको फाइदा होगा, बुना होगा दनिया सफूब बनाकर इसमाल करने से आपको पेट के तुमाम मुराज से नजाद मी लेगी और बाद हजनी भी दूर होगी मेदे के लिए अगर मेदे में कोई मसला है तो पांच तोला मगज बादाम, पांच तोला सौफ, राई तोला धनिया, हमरा दस तोला जीनी के सुपूब बनाकर एक तोला खाना, खाने के बाद खाने से मज़ जाए, दूर होता है और दमाग को भी कुवत मीती है, धनिया खा पानी में रग़ कर पलाना और सुपूब बनाकर इस्तमाल करना भी जाए, बहुत होई मुपीदा बच्चों के लिए भी भी कre भी की है, प्केवी होंटों पर धनिया या राल तक पानी बेह ना ज़य को यह भी को पीर लगाने से आराम आढ़ जाता है, पकेवी होंट के लिए यह मुफीद है अगर आप गी और धनिये को पीस कर लगाते हैं तो इससे आपको पके वी होट से फाइदा होगा ठीक होंगे धनिये के सब्स पत्ते दस क्राम जौाइन देशी पांच क्राम नमक नहुरी नमक के साथ क्राम हमरा एक पाउ पानी के रगड कर पीने से दर्स्त प के जिस वगारा यह रूज मोशन के वॉम्टिंग वगारा भी बंद हो जाती है बपाई हैस्द में भी यह एक द्वाब के तोपर काम करता है बचों के पेट दर्द के लिए एक ग्राम सफूफ दनिया पिलाने से इनको अराम हा जाता है खुश्क दुनिये का सफूफ जह है बतोर नस्वार यानि जैसे नस्वार रखी जाती है वैसे आप इसको लेने से नक्सीर वगारा जो है वो बंद हो जाती है या अगर नक्सीर फूपती हो बच्छों में या तो आप इसको इस्तिमाल कर सकते हैं तो इससे इसकी नक्सीर आना जो है बच्छे की बंद हो जाती यहां पर एक बादशे करना चाहूंगी कि अक्सर किसी बिमार ने बर्तर में खाना खा ले तो बर्तन को कुछ लोग फैंक रेते हैं या इस इंसान को बर्तन इत्माल अब करने पारे काफी बातें जहां सुननी बढ़ते हैं तो बर्तन आपका एक दफा ही साफ साबन या सरफ से दोल जाएगा साफ हो जाएगा यह साफ सफ़ाफ हो जाएगा लेकिन ऐसे लोगों को जो बाते करते हैं इनको अपने जहीं हो दिल को साफ करने की बिज़ोटा है बर्तन साफ करने से साफ हो जायजा लेकिन दिल साफ करना भी जो दिलजारी हो जाएगी वो कभी साफ नहीं होगी किसी की रूख को दुखी करने के विजाए दिल दुमाग को साफ करें बर्तन को कुछ नहीं होता अगर आप इसको साबन से दो लिती है किसी किसी भी इनसा डेंखाया और बैमार इनसा ने खाया वजाज जैसे भी आप लोगों जित से नफ़त कर रहे हैं बेज़ा लिए तो इस बठेंगा को फेकने की विजाए ऑप बठन nessa का साफ है तो बजाए मादी चीजों की फिकर करने की बजाए वो चीज़े तो एक खत्म होने माली है लेकिन एक इनसान जो है जिसके दिल में जो अलफाज चुबेंगे वो ज़्यादा लुक्सान दें हैं तो आप अपने अपरसा तरह का गुना लेने से बेतर है ले दिलाजारी करने से तो बेतर है कि आप इनसानी एमोशन वेस्वसार्थ को भी जुरूर समझे बजाए चीजों मादी चीजों की फिकर करने के अगर आप कोई बात अच्छी लगती है लगता है कि आपको फ्रेंट के साथ शेयर होनी चाहिए नौलेज की बात अच्छी बात है तो प्लीज आग और अपनी राय के जहार दरूर करें और प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें